हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंस कैसे हैं आप सब आज की इस वीडियो में हम लोग पियर्सन इंग्लिस क्लास 4 का चेप्टर नमब 3 पढ़ने जा रहे हैं ब्लैक ब्यूटी इसे पहले मैंने दो चेप्टर इसी बुक का रॉविन रेड ब्रेस्ट और वाट्स यू ड्रीम और रेड़ी एक्स्प्लेन कर दिया है तो अगर आपने इन दोनों चेप्टर के एक्स्प्लेनेशन को नहीं देखा है तो आप उन वीडियो को भी देख सकते हैं ठीक है ना तो उस रेड कलर वाले बटन को दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और साथ में बेल आइकन को भी दबा लिजे इसके बाद जब भी नेक्स चेप्टर अप्लोड किये जाएंगे तो आपको काफी इसली उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएंगे ब्लैक ब्यूटी इस ट्वरी री स्ट्रेट फ्रम व्शेज माउध ये जो सट्वरी हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ब्लैक ब्यूटी ये सीधे एक घोड़े के मूह से निकली हुई कहानी है मतलब इस कहानी को कौन कह रहा है तो एक घोड़ा अपनी जबान से कह रहा है इंग्लिस फार्म with his mother to his difficult life in London तो ये जो घोड़ा है ये अपने जीवन के उतार चड़ाओ अपने जीवन की जर्नी को बतलाता है कि वो कैसे लंडन के एक इंग्लिस फार्म में रहता था अपनी मौम के साथ और जब वो बच्चा था तो उसके दिन कैसे केर फ्री हुआ करते थ पिता था वो एकदम वो लापरवाहि से बड़े ही मज़े से बिताता था लेकिन उसकी मौम की जिन्दगी थी वो काफी difficult थी It also narrates the tale of his happy retirement in the country और यह अपने happy retirement काम से तकान के बाद जब इनसान retire हो जाता है या janवर हो जाता है तो उसको हम लोग retirement कहते हैं तो यह अपने happy retirement के बारे में भी बतलाता है कि कैसे वो country में, मतलब countryside कहने के मतलब यहाँ पे गाउद दिहाद के रिया को हम लोग countryside कहते हैं, तो अपने retirement के बारे में भी हमें बतलाता है, let us read about one of the incidents in his life, तो उसके life की घटनाओं के बारे में चलो हम लोग, उसके life में जो बहुत सारे incidents हुए हैं उन में से, एक incident के बारे में हम लोग इसमें समझेंगे, ठीक है, so let's start, the longer I lived at Burtwick Hall, the more proud and happy I felt at having such a place, कहने का मतलब, Burtwick Hall में मैं जितने समय के लिए, मतलब जितना जादे समय तक के लिए मैं वहाँ बे रहा, मुझे इस तरह का जगा पाकर मुझे काफी proud फील होता था, और मैं काफी happy फील करता था, कि मुझे रहने के लिए इतना शांदार जगा मिला है, Burtwick Hall, our master and mistress, अब देखो master कहने का मतलब, मालिक और mistress कहने का मतलब मालकिन, तो मेरे मालिक और मालकिन, मालिक और मालकिन को जितने भी लोग जानते थे, सभी लोग उनकी कदर करते थे, उनको प्यार करते थे, उनको रिस्पेक्ट करते थे, they were good and kind to everybody and everything, not only men and women, कहने का मतलब मेरे मालिक और मेरी मालकिन जो थी, वे हर चीज के प्रती और हर लोगों के प्रती, हर किसी के प्रती क्या थे, काफी kind थे, सिर्फ मर्द और और औरत के लिए ही नहीं, but horses and donkeys, घोडों के लिए, गथों के लिए, dogs and cats, कुटें और बिल्यों के लिए, cattle and birds, मवेसियों और पंचियों के लिए, हना, इन सब के प्रती मेरे मालिक और मालकीन का जो ब्यवहार था, वो काफी अच्छा था, काफी kind था, there was no oppressed or ill-used creature, that had not a friend in them, कहने का मतलब, उनका कोई भी ऐसा friend नहीं था, या उनके पास कोई भी ऐसा जानवर नहीं था, जिन पे वे लोग अत्याचार करते थे, या जिन के साथ वे लोग बुरा ब्यवहार करते थे, and their workers took the same tone, और उनके जो workers थे, उनके घर में जो नौकर चाकर थे, जो काम करने वाले लोग थे, उन लोगों ने भी वैसा ही tone accept किया था, मतलब उन लोगों का भी बेवहार, अपने जानवरों के प्रती क्या था, बिल्कुल अच्छा था, जैसे कि मेरे मालिक और मालकिन करते थे, अपने जानवरों के साथ भी है, if any of the village children were known to treat any creature cruelly, they soon heard it from the hall, कहने का मतलब गाउं में, अगर कोई भी बच्चा किसी भी जानवर के साथ, बुरे तरीके से विवहार करता था, उसके साथ क्रूरता बरता था, तो उन लोगों को ये बात पता चल जाते थी, वे लोग हॉल से ही इस बात की जानकारी रखते थे, माई मास्टर और फार्मर ग्रे, अब यहाँ पर ये गोड़ा, जो हमारा ब्लैक ब्यूटी जो गोड़ा है, वो कहता है कि मेरे मालिक और एक किसान जिसका नाम क्या था, ग्रे, इन लोगों ने एक साथ मिलकर कितने साल काम किये हैं, बीस से अधिक सालों तक काम किये हैं, जो कि गोड़े को लगा करके उसे खीचा जाता है, तो कार्ट होर्से में जो गोड़े होते हैं और उनके ओपर जो लगाम लगी हुई होती है, जो चेक रेंस लगी हुई होती है, उसके खिलाफ उसको खत्म करने के लिए ये लोग 20 सालों से काम करते आ रहे होते हैं और हमारे पार्ट्स में मतलब हमारे इलाके में सायद ही आपको घोड़े में लगाम लगे हुए दिखाई देगा अब मैं आप लोग को बताना चाहूंगा ये चेक रेंज क्या होता है ये देखो ये जो इस गोड़े के मुँ में जबड़े के बीच में जो लगाम लगा हुए इसी को हम लोग इंगलिस में चेक रेंज कहते हैं तो जो ये black beauty का जो मालिक था उसको ये बात पसंद नहीं थी कि लोग अपने घोड़े में क्या लगाएं लगाम लगाएं वो नहीं चाहता था कि घोड़े को इससे तकलीफ हो और हमारे इलाके में लोग लगाम वैसे भी नहीं लगाते थे and sometimes if mistress met a heavily laden horse she would stop the carriage and get out कहने के मतलम अगर मेरी मालकीन कभी भी किसी घोड़े को देखती थी जिसके ओपर बहुत जादा समान लादा हुआ होता था तो वो अपनी गाड़ी को रोकती थी और बाहर निकलती थी and tell the driver in her sweet serious voice how foolish and cruel it was और उस driver को बताती थी कि वो कितना बेवकूफ है और वो उस जानवर के साथ कितना बुरा बेवहार कर रहा है उसको कितना बुरी तरीके से उसके उपर बोच डाले हुए है है ना वो उसको बताती थी अपने प्यारे से और serious voice में I wish all ladies were like my mistress कहने का मतलब यहां पर यह गोड़ा कहता है कि कास ऐसा होता कि दुनिया के सारी जो औरते हैं सारी जो ladies हैं वो मेरी mistress के तरह होती मेरी मालकिन के तरह होती Our master two believed in treating animals well यहने का मतलब मेरा जो मालक थे उन्हें भी इस बात में बिस्वास था वो भी इस बात में बिस्वास रखते थे कि हमें जानवरों के साथ अच्छा बेवार करना चाहिए I remember he was riding me towards home one morning यहां पे हमारा character black beauty जो कि यह घोड़ा है वो कहता है कि मुझे यात है एक दिन सुबा में हुआ मुझे घर की तरफ सवारी करके ले जा रहा है थे When we saw a powerful man driving in a light pony car तब ही हमने देखा कि काफी ताकत वह रादमी काफी powerful man क्या कर रहा था एक छोटे से pony car घोड़ा गाड़ी को drive कर रहा था with a beautiful little bay अब देखो bay कहने का मतलब क्या होता है तो यहां पर बताया गया है कि हमने इक इनसान को देखा जो कि एक छोटे से pony car को घोड़े गाड़ी को क्या कर रहा था drive कर रहा था और उसमें जो घोड़ा लगा हुआ था वो क्या था now with slender legs and a sensitive face जिसके पैर काफी पतले थे और काफी sensitive face था उसका मतलब उसका वो चेरे से काफी innocent लग रहा था अब देखो यहां पर इसी घोड़े की बात हो रही है और यहां पर इस घोड़े के सिर पे इसके गर्दन पे जो आपका जो बाल दिख रहा नहीं इसको हम लोग main कहते है इसके गर्दन पे जो सुनहरे लंबे बाल होते है इसको हम लोग main कहते है और इसकी पूछे जो होती है उस पे भी ऐसे ही बाल होते है इस color के तो यहां से हम लोग आगे देखते है one second just as he came to the park gates मतलब जैसे ही वो अपने गाड़ी को लेकर कहां पे आता है हमारे park के gate के पास आता है the little thing turned towards them तो वो जो गोड़ा था जो छोटा सा बे था वो उन park की gates की तरफ मुड़ा the man without word or warning वो इनसान क्या करता है without word or warning turned the pony's head with such a force and suddenness that it nearly fell तो उस इनसान ने उसको क्या किया बड़ी ही जोर से और अचानक से ऐसे मोड़ा ऐसे खीचा जैसे की लगा की वो अब गिरसा गया है यहाँ पे देखो जब यह किसी दूसरे direction में यह गोड़ा मुड़ता है तो यह उसको क्या करता है वापस दूसरे direction में खीचता है और इसी को हम लोग चेक रेंस कहते है इसी को हम लोग लगाम कहते है और यह जो black beauty था इसके जो मालिक थे वो इसी लगाम के खिलाफ थे वो नहीं चाहते थे कि गोड़े को लगाम में बांद कर रखा जाए तो वो बड़े ही ताकत के साथ बड़े ही फोर्स के साथ क्या करता है उसको दूसरे direction में turn करता है recovering और जिससे वो घोड़ा लगबग गिर साजाता है recovering itself it was going on वो घोड़ा वो चोटा सा जो बे है वो खुद को संभालते हुए खुद को सुधारते हुए क्या करता है खड़ा होता है और फिर आगे बढ़ना सुरू करता है when he hit it furiously और उसी समय वो आदमी उसको मार भी रहा होता है the pony plunged forward और ये जो चोटा सा जो घोड़ा है ये काफी तेजी से आगे की तरफ बढ़ रहा होता है but the man's hand held the pony back with force enough to hurt its jaw लेकिन ये आदमी जो है ना उसको लगाम के साथ काफी जोर से पीछे से पकड़े हुए होता है जिसके वज़र से उसके जबड़े में काफी तकलीफ भी होती है आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये घोड़ा आगे बढ़ रहा होता है और ये इस लगाम को पकड़ के पीछे खीच रहा होता है जिससे इस गोड़े को काफी तकलीफ होती है वाइल दो विप स्टिल कट इन्टु एट और इसी दवरान वो उसको विप मिन्स होता है चाबुक से उसको पीट भी रहा होता है नहाँ पे हमारा ब्लैक ब्यूटी जो गोड़ा हो कहता है मेरे लिए जो द्रिस्ट था वो काफी डरा होना था बट मास्टर आस्ट मी तो स्पीड अप लेकिन मेरे मालिक ने कहा कि जल्दी चलो और हम लोग वहाँ पे उस इंसान के गाड़ी के पास कुछ ही सेकंड्स में पहुँच गए इसके बाद क्या होता है अब देखो उस इंसान का नाम क्या था तो हमारे मालिक जो हैं वो चिलाते हुए कहते हैं कि क्या वो घोड़ा क्या वो पोनी मांस और हड़ी का नहीं बना है जो तुम इतना बुरे तरीका से उसके साथ बिवार कर रहे हो वो इंसान रिप्लाई कर रहा है अच्छा ये इनसान ये जो घोड़ा है वो मांस का हड़ी का और गुस्से का बना हुए मतलब ये जो घोड़ा है वो काफी गुस्सेल है कहने के मतलब ये हमेशा कि पार्क का गेट था उसकी तरफ मुड जाता है इसी को लेकर वो कहता है कि ये मेरी बात नहीं मानता और अपनी मनमोजी करता है he was a builder who had often been to our place on business अब यहां पे बताया गया है कि वो जो आदमी था जो उस छोटे से नाजुक से घोड़े को काफी परिशान कर रहा था वो एक builder था और वो अकसर इन लोगों के यहां पे business के लिए आता जाता रहता था इन लोगों के जगा पे वो आता जाता रहता था and do you think said master sternly that that treatment like this sorry and do you think said master sternly that treatment like this will make it listen to you अब यहां पे मालिक कहते हैं यह जो black beauty के जो मालिक हैं वो कहते हैं उस इनसान से कि अच्छा तो तो तुम्हें क्या लगता है कि जिस तरीके से तुम उसके साथ बेवहार कर रहे हो वो तुम्हारी बात सुनेगा it should not have turned towards your place the road was straight on said the man roughly तो वो इनसान गुसाते हुए कहता है कि अच्छा तो इस गोड़े को तुम्हारे घर की तरफ तुम्हारे प्राणी के मेमोरी को बतलाता है कि एक बार अगर घोड़ा गाड़ी एक जगह पे चला जाता है तो उसका वो जगह का रास्ता उसको याद हो जाता है है ना तो हो सकता है कि उससे पता चले कि वो दुबारा वहीं पे जा रहा हो और वो उधर मुड़ जाता है है ना वही बात यहां पे बताई गई है कि यह क्रियेचर का किसी भी प्राणी का मेमोरी है उसकी intelligence उसकी पारा नहीं जा रहे हो हना यह बात तो से पता नहीं I must say Mr. Sawyer that I have never witnessed a more brutal treatment of a little pony and by such anger you injure your own character more than you injure your horse and remember we shall all have to be judged according to our works whether they be towards man or towards beast यहां पे कहने का मतलब हमारे Black Beauty के जो मालिक है वो कहते हैं कि मैंने आज से पहले किसी भी ऐसे इनसान को नहीं देखा है जो कि किसी घोड़े के साथ जो कि किसी छोटे से घोड़े के साथ इतना बुरी तरीके से इतना brutal treatment करता है और फिर यहां पे कहते हैं कि यह जो तुमार चरित्र को भी क्या कर रहे हो इंजियोर कर रहे हो अपने character को भी बरबाद कर रहे हो है ना और याद रखो है ना जब इनसान को judge किया जाएगा मरने के बाद हो सकता है कायामत के दिन जब इनसान को judge किया जाएगा तो उसके अपने work के प्रती हो उसे judge किया जाएगा भले व को मिला करके आपको judge किया जाएगा और फिर बताया जाएगा कि आप नर्क में जाएंगे या स्वर्ग में जाएंगे ये बात यहाँ पर बताई गई है indirectly ठीक है ना Master rode me home slowly and I could tell by his wife how the thing had grieved him अब यहाँ पर black beauty जो गोड़ा है वो कहता है कि Master मुझे सवारी करके धीरे धीरे घर गए और मैं उनकी आवाज को सुनकर ये बता सकता था कि वो कितने दुखी थे उस बात को जानकर और उस चीज को उस द्रिस को देखकर कि वो इनसान उस गोड़े के साथ कैसे बेवहार कर रहा था On another day when we were out एक दूसरे दिन जब हम लोग घर से बाहर थे We met Captain Langley हम लोग Captain Langley से मिले और कौन थे? A friend of ours master जो की हमारे मालिक के क्या थे? दोस्त थे He was driving a splendid pair of horses वो क्या कर रहे थे? दो घोड़ों की एक शांदार जोड़ी को drive कर रहे थे After a little conversation the captain said What do you think of my new team? थोड़ा बहुत बात करने के बाद Captain ने कहा मेरे मालिक से कि आप मेरे इस नए टीम के बारे में क्या सोचते हैं? Mr. Douglas अब यहाँ पर पहली बार बताया गया है कि इस Black Beauty के मालिक का नाम क्या था Mr. Douglas You know you are the judge of horses in these parts and I should like your opinion और Captain Langley कहते हैं और मुझे आपका opinion चाहिए अपने घोड़ों के बारे में तो मुझे बताये कि मेरे घोड़े कैसे हैं आपको यहाँ पर दिख रहा होगा यह दो घोड़े हैं यहाँ पर दोनों घोड़ों के बीच में बैठे हैं यह है Captain Langley और यह Black Beauty जो हमारा घोड़ा है और घोड़ा का जो मालिक है यह है यह Mr. Douglas है न यह क्या करते हैं क्या बताते हैं Let's see The master backed me a little so as to get a good view of them कहने का मतलब master ने मुझे थोड़ा सा back किया आपकी वो उन दोनों घोड़ों को अच्छे से देख सके They are an uncommonly handsome pair He said and if they are as good as they look I am sure you need not wish for anything better अब यहां पे Mr. Douglas कहते हैं यह दोनों जो घोड़ों का जो पेर है जो जोड़ी है वो कितना शांदार है कितना handsome है और जितने शांदार जितने अच्छे यह दिखते हैं और सच में अगर यह उतने ही अच्छे हैं तो फिर आपको इस से बहतर कोई और चीज़ पाने की उमीद नहीं रखनी चाहिए ठीक है ना यहां पे कौन कहते हैं Mr. Douglas कहते हैं But I see you still travel your horses with that thing and lessen their power फिर यहां पे यह कहते हैं कि लेकिन मुझे जहां तक लगता है कि आप यह जो घुड़ों में जो आपने लगाम लगा के रखा है इसके वज़ा से आप इन्हें तकलीफ दे रहे हैं और आप इन घुड़ों के सक्तियों को इनके पाउर को कम भी कर रहे हैं देखो यहां पे क्या लगे हुए लगाम लगे हुए है ठीक है ना और यह नहीं चाहते हैं कि इनके बीच क्या लगाया जाए लगाम लगाया जाए तो यह जो मुझ के चबड़ों के बीच से जो लगा हुआ है यह नहीं लगा हुआ होना चाहिए इसी के खिलाफ थे मिस्टर डगलस अब देखो ये Captain Langley कहते हैं कि आपको that thing से क्या मतलब आप that thing से क्या कहना चाहते हैं तो फिर ये कहता है कि मैं उस लगाम की बारे में बात कर रहा हूं कि उस लगाम से आप अपने घोड़ों को मसीबत में डाल रहे हैं और उसके वैसे उनकी सक्ती भी खतम हो रही है तो यहां पर Mr. Langley करें ओ अच्छा मैं जानता हूं कि आप हमेशा चाहते हैं कि घोड़ों के उपर ये लगाम ना लगा रहे है और इस तरह के चीजों को रोकना आपकी होबी भी है लेकिन सच बात ये है, fact ये है कि मैं चाहता हूं कि मेरे घोड़े हमेशा अपने सिर को ऊपर रखें ये बात Captain Langley कहते हैं इसलिए मैंने क्या किया है, इनके ऊपर लगाम लगाया है So do I, I said master मेरे master Black Beauty कहता है कि मेरे master ने कहा कि मैं पही ऐसा ही चाहता हूं कि मेरे घोड़े कभी भी अपने सिर को नीचे न रखें But I don't like to see them held up लेकिन मैं उन्हें बधे हुए भी नहीं देखना चाहता हूं No you are a military man Sorry, now you are a military man Langley and no doubt you like to see your regiment look well on parade and you say heads up to them but you would not take credit for your drill If all your men had their heads tied to a back boat कहने का मतलब हमारे मालिक Mr. Langley को समझाते हैं कि देखो अब तुम क्या हो एक military man हो है न और इसमें कोई सक नहीं है कि तुम अपने regiment तुम अपने group के जो troops हैं जो सैनिक हैं हमेशा चाहोगे कि जब वो parade करें तुम उनका heads जो है न उपर रहे और जब तुम भी कहो कि heads up करो है न और तुम इसका credit लेना चाहो तो तुम नहीं ले सकोगे अगर तुमने उनके heads को उनके सीरों को क्या कर दिया है किसी back boat से बाद करके रख दिया है तो ऐसा तुम नहीं कर पाओगे है न and it is just the same with horses और यह बिलकुल और यह घोडों के लिए भी बिलकुल वैसा ही है है न तो उनके सीर को बादने की जरूरत नहीं है you may depend on it you may depend on it horses are intended to have their heads free है न तुम मेरी बातों पे भरोसा कर सकते हो कि एक horse का असल मतलब यह है कि उसका जो सीर है वो उसका जो heads है वो free होना चाहिए as free as ours कि जितना की हमारा head free है हमारे सीर के उपर कोई पावंदी नहीं लगा है कोई रसी नहीं लगा हुआ है वैसे ही घोडों के सीर के उपर भी कोई रसी नहीं लगा होना चाहिए and if we could act a little more according to common sense और अगर हम लोग जरा सा और common sense का use करें and a good deal less according to fashion और हम लोग fashion को छोड़ कर अच्छा काम करें we should find many things work easier तो हम को बहुत ऐसे चीज मिल जाएंगे जो की काम करना आसान होगा जिससे काम करना आसान होगा I believe you are right said the other यहाँ पर इतना सब बात सुनने के बाद Captain Langley कहते है कि जहां तक मुझे बिस्वास है कि तुम ठीक कर रहे हो आप सही कर रहे है I'll think about it मैं इसके बारे में सोचूंगा and so they parted और वे लोग क्या होते हैं एक दूसरे से अलग हो जाते हैं वहां से चले जाते हैं This was the lesson in kindness that I learnt at Burtwick और हमारा घोड़ा जो Black Beauty जो main character है वो कहता है कि यहीं लेशन था kindness का द्यालुता का जो कि मैंने Burtwick में रहते हुए सीखा है और यहां पे हमारा story the end हो जाता है और यह story Black Beauty जो है वो Black Beauty से लिया गया है Anna Civil के द्वारा तो Anna Civil जो हमारी author है इनका एक novel है पूरा का पूरा जो novel है उसका नाम है Black Beauty और उसी का एक छोटा सा पॉरसन एक उसका chapter है तो chapter का explanation कैसा लगा आप लोग मुझे comment करके ज़रूर बताएगा वीडियो अच्छा लगा होगा तो like कीजएगा चनल पर नए होगे सब्सक्राइब पीजएगा अमिल देखने है जबर साथ दुगले बबाबार